नमस्कार दोस्तों, आप सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel DK Saini study point में आपका स्वागत है। जैसे कि दोस्तों टाइटल और थंबनेल से आपको समझ में आ गया होगा, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जिन जिन अभ्यर्थियों ने CET का एग्ज़ाम दिया था बारहवीं लेवल वाला, उसका जो रिज़ल्ट है वो दोस्तों जारी हो गया है। आपको रिज़ल्ट कैसे देखना है, किस प्रकार से आपका जो रिज़ल्ट है वो आप download अपने मोबाइल के अंदर कर सकते हैं, तो पूरी जानकारी दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से CET 12वीं लेवल का जो रिज़ल्ट है वो आप देख सकते हो कि आप के कितने नंबर आए हैं, वो सारी जानकारी दोस्तों आप देख सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, आप किस प्रकार से अपना जो रिजल्ट है वो चेक कर पाएंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मैं आपको लेकर चलता हूँ गूगल के ऊपर और वहाँ पर तो दोस्तों गूगल पर आपको आ जाना है और आपकी जो S S O I D है वो दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। एस एस ओ के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो S S O I D आपको क्या करनी है दोस्तों, ओपन कर लेनी है। मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको क्या कर लेना है, लॉगिन कर लेना है। तो हम दोस्तों जैसे लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है अपने आईडी पासवर्ड की मदद से। तो दोस्तों मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों इस प्रकार से जैसे आप अपनी जो ईमेल आईडी है, एस एस ओ I D है, उसको जैसे आप लॉगिन करोगे एस एस ओ के ऊपर तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। जो भी आपने फॉर्म भरा होगा वो इस जो पोर्टल है रिक्रूटमेंट पोर्टल, इसके ऊपर आपको दिख जाएंगे। तो दोस्तों हमको कर देना है इस रिक्रूटमेंट पोर्टल के ऊपर क्लिक। जैसे दोस्तों हम इस पोर्टल के ऊपर क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा जो है साइट बिजी चल रही है क्योंकि रिजल्ट अभी अभी जारी हुआ है। दोस्तों आप बार बार क्लिक करते रहें, आपके यहाँ पर जो ये है ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आपको चाहिए आपका रिजल्ट, तो रिजल्ट के ऊपर दोस्तों आप किस प्रकार से अपना रिजल्ट है वो देख पाएंगे, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आपने जो जो फॉर्म भरे होंगे वो आपको नीचे की साइड दिख जाएंगे यहाँ पर, और जो जो कुछ नोटिफिकेशन आया है वो सारा का सारा आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर इस प्रकार से। अब दोस्तों आपको अपना जो रिजल्ट है वो download करना है, तो यहाँ पर देखिए ऊपर की साइड यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको शो हो रहे होंगे, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको नज़र आ रहे होंगे, होम का, माय रिक्रूटमेंट का, गेट एडमिट कार्ड का, वन टाइम रजिस्ट्रेशन का, इस तरीके से दोस्तों, और बैक एस एस ओ I D का ये ऑप्शन आ रहे हैं, आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन दोस्तों आपको दिखाई दे जाएंगे आप जूम करके देखेंगे तो। अब दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है माई रिक्रूटमेंट का, आप देख सकते हैं ऊपर की साइड माई रिक्रूटमेंट का इस तरीके से ऑप्शन आ रहा है। आपको इसके ऊपर दोस्तों क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके के जो है वो ऑप्शन आपके सामने नज़र आ जाएंगे, आप देख सकते हैं इस तरीके के जो ऑप्शन है वो आपके सामने नज़र आ जाएंगे।
अब दोस्तों आपको अपना जो रिजल्ट है वो देखना है, तो यहाँ पर जो जो फॉर्म आपने भरे होंगे वो सारे के सारे फॉर्म आपके सामने यहाँ पर ओपन होने वाले हैं। आप देख सकते हैं, इस प्रकार से आप देख सकते हैं सारे के सारे जो फॉर्म आपने जो अभी तक भरे हैं सारे के सारे यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। अब दोस्तों आपको अपना जो रिजल्ट है वो कैसे देखना है मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों फ़िलहाल इस S S O I D से क्या है कि जो वो फॉर्म है वो नहीं भरा गया है, लेकिन आपने दोस्तों यदि फॉर्म भरा होगा तो ऊपर की साइड रिजल्ट का ऑप्शन आ जाएगा, या फिर आप आपने जो फॉर्म भरा है उसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे तो नीचे की साइड रिजल्ट का जो ऑप्शन है वो शो हो जाएगा और आप वहाँ से अपना जो रिजल्ट है वो दोस्तों देख सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से आप S S O I D पर लॉगिन करके अपना जो रिजल्ट है वो देख पाएंगे। वैसे दोस्तों या जैसे कोई दूसरा तरीका होगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एक बार दोस्तों सरकारी रिजल्ट के ऊपर जाकर भी आप चेक कर लीजिए। यहाँ पर देखिए जो जो रिजल्ट आए होंगे वो सारे के सारे आपको ऊपर की साइड शो हो जाएंगे। तो हम रिजल्ट्स के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देते हैं और नीचे की साइड जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है R S M S S B C E T inter level result 2023। इसके ऊपर दोस्तों जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पेज आपके सामने शो हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर रिजल्ट का जो देखने का जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पर लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आप यहाँ पर देख पाएंगे। देखिए।